subscribe कीजिए Fk guru channel को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए दोस्तों, हम आगे चलते हैं।
दोस्तों, गर्म का मौसम आ चुका है। इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने आप बकरा, बकरी या गाय या किसी भी जानवर को कैसे रख रखाव करना है, कैसे उसको रखना है कि वो गर्म उसको ना लगे और गर्मी से बचे, और कैसा शेड होना चाहिए, क्या खिलाना चाहिए, क्या पिलाना चाहिए, इस सब मैटर पर आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो आप इस चैनल को अगर subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले इसको आप subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। उसके बाद अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। कोई अगर आपको क्वेश्चन होगा, प्रश्न होगा तो आप कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं शेड कैसे बनाना चाहिए। शेड मान लीजिए हम बनाए, या छत वाले बनाए, या फिर हम उसके ऊपर टीना रखे हुए हैं, या फिर हम उसके ऊपर पतझर यानी पलानी पूस का जो बनता है वो रखे हुए हैं। अगर पलानी पूस का है तो कोई मैटर नहीं है, उसके ऊपर से उतना गर्म नहीं लगेगा। मगर अगर आप टीना यानी करकट रखे हुए हैं तो आप उसको क्या करना है, उस पर आपको पुआल हो गया या पतझर हो गया, कुछ भी उसके ऊपर डाल देना है, क्योंकि डायरेक्ट सन उस टीन पे नहीं आए पड़े, और टीन पे पड़ेगा तो क्या होगा कि वो गर्मी ज़्यादा अंदर करेगा, ज़्यादा ह्यूमिडिटी अंदर बनाएगा, उससे आपके जानवरों को बहुत ज़्यादा गर्मी लगेगी और वो जानवर आपको परेशान होगा। इसके लिए ऊपर में आपको अच्छा खासा मोटा कम से कम 10 से 20 सेंटी का पुआल पूरा अच्छा से डाल दे कि डायरेक्ट सन जो पड़े उसके ऊपर पड़े, बाद में आपको टीन के ऊपर आएगा। अगर छत की है तो छत में कोई बड़ी बात नहीं है, छत भी उतना नॉर्मल ज़्यादा गर्म नहीं करता है, मगर टीन बहुत ज़्यादा गर्म करता है, ह्यूमिडिटी बनाता है। तो इसके लिए आपको ये सब सेफ्टी देखना है। उसके बाद मान लीजिए खुला एरिया होना चाहिए। खुला मीन्स अगर जो दीवार वाल जो बनते हैं बीच में जाली लगाया जाता है, अगर आप अपने फार्म बनाए तो जाली के पास में क्या कीजिए, आपको जो बोरी होता है, मान लीजिए प्याज का जो बोरी आता है, प्याज खास करके प्याज का जो बोरी आता है, उसको आप पूरा जहाँ पे जाली लगाए पूरा वहाँ पे डाल दीजिए, जिधर जिधर लगाए हुए हैं, विंडो जो दिए हुए हैं। क्या होगा उसके ऊपर क्या कीजिए, आप पानी डाल दीजिए, क्योंकि वो जब गीला हो जाएगा, जो भी हवा आएगा, जिस दिशा से हवा आएगा वो ठंडी हवा अंदर जाएगी और बकरी को आपको ठंडा महसूस होगा, बकरी को या बकरा किसी चीज़ को। तो ये चीज़ पर आपको ध्यान देना है। खास करके फैन लगा दीजिए अंदर में, उसको हवा लगता रहेगा बकरी बकरा को। और एक चीज़ आपको और लगाना है, जो आपको जो फैन आता है वेंटिलेटर पे लगाने वाला फैन, जो आपको अंदर का गर्म हवा बाहर फेंकने फेंके, वो आप ज़रूर कोशिश कीजिए कि एक दो अपने फार्म में लगा दें, क्योंकि जो भी कचरा हवा होगा वो उसको उठाकर बाहर फेंक देगा। इससे क्या होगा, आपका बकरी जो है बकरा है गर्मी से बच जाएगा। और अगर खाने का बात करें तो आप ठंडा खाना उसको दें और पानी जो है ताज़ा पानी उसको आप पीने को दें।
ताज़ा पानी जो हो आपको पीने के दे, यानी ठंडा होना चाहिए, ताज़ा होना चाहिए। ठंडा मीन्स कि पूरा ठंडा नहीं, यानी कि ठंडा आइस नहीं डाल सकते हैं। नॉर्मल एक चापाकल चला के जो भी ठंडा, नॉर्मल ठंडा जो होता है उतना होना चाहिए, क्योंकि उससे बकरी को पीने में आराम रहेगा और अंदर से वो, उसके साथ आप ग्लूकोन डी ये बहुत से आते हैं विटामिन, अपने बकरी को पीने को दे सकते हैं, बॉडी उसका ठीक रहेगा। तो ये सब चीज़ पे हम मैटर पर बात कर रहे थे दोस्तों। और आपको क्या खिलाना है, क्या पिलाना है, इसके लिए क्या अलग से वीडियो आएगा, जो गर्मी में अपने बकरी को बकरा को क्या खिलाना है उसके लिए अलग से वीडियो आएगा, आप उसको देख लीजिएगा। तो ओके दोस्तों, यही छोटा सा एक जानकारी था आपको। ओके दोस्तों, thank you for watching, bye bye.